नमस्कार दोस्तों, किसी भी बजट से सबसे ज्यादा अपेक्षा यदि किसी वर्ग की होती है तो वो वेतनभोगी वर्ग की होती है। इसका एक मूल कारण ये रहता है दोस्तों कि वेतनभोगी वर्ग का ज्यादातर ये शायद सही भी मानना है कि उन्हें सबसे ज्यादा टैक्स देना पड़ता है। तो बजट 2024 जो तीसरी मोदी सरकार जब आई है तो उन्होंने इस बजट के थ्रू वेतनभोगी करदाता को क्या विशेष कंट्रीब्यूट किया या क्या उनकी टैक्स बचत की, इस संदर्भ में मैं ये वीडियो लेकर के आपके समक्ष हाजिर हूँ ताकि आपके समक्ष और क्लैरिटी डेवलप हो कि ये जो मार्केट में डिस्कशन शुरू हो गया है कि कितना टैक्स बचेगा as a salaried paid person, उस पर क्लैरिटी लाई जा सके। सबसे पहले दोस्तों बात करता हूँ इंक्रीज इन स्टैंडर्ड डिडक्शन, मानक कटौती जो कि सेक्शन 16 में मिलती है। सैलरीड पेड पर्सन को ये एक रिलीफ या बेनिफिट मिला है, परंतु केवल न्यू टैक्स रिजीम के केस में। वहाँ स्टैंडर्ड डिडक्शन की लिमिट पचास हजार से बढ़ा करके पिचहत्तर हजार रुपए कर दी गई है। यानी अगर आप 30% टैक्स स्लैब रेट में आते हैं तो पच्चीस हजार रुपए का स्टैंडर्ड डिडक्शन बढ़ने का मतलब है मोटा मोटी आपको साढ़े सात हजार रुपए की टैक्स की छूट भारत सरकार ने इस रिलीफ के माध्यम से दी है। ये अगला सिग्निफिकेंट चेंज है दोस्तों, ये है in form of change in slab rate के स्लैब रेट में न्यू रिजीम के केस में, ओल्ड रिजीम में कोई चेंज नहीं हुआ दोस्तों। न्यू रिजीम में स्लैब रेट किस प्रकार चेंज हुई कि जीरो टू थ्री लाख की इनकम पर पहले भी जीरो टैक्सेशन था, अब भी जीरो है। तीन से छह लाख का पहला स्लैब होता था जिसको अब तीन से सात लाख करके पांच परसेंट की लिमिट रख दी। सात से दस लाख पहले ये लिमिट छह से नौ चला करती थी, उसको भी अब सात से दस लाख करके दस परसेंट कर दिया। और तीसरी लिमिट थी दोस्तों नौ से बारह, उसको दस से बारह करके पंद्रह परसेंट टैक्स रेट प्रस्तावित कर दी। बारह से पंद्रह पर पहले भी ट्वेंटी परसेंट टैक्स रेट थी और पंद्रह लाख से ऊपर पहले भी थर्टी परसेंट की टैक्स रेट थी। केवल और केवल ये चेंज फिर कहूँगा दोस्तों न्यू रिजीम में प्रस्तावित है, ओल्ड रिजीम की स्लैब रेट में किसी प्रकार का कोई चेंज इस बार भी प्रस्तावित नहीं हुआ। दोस्तों बात करता हूँ ये जो impact of change in slab rate किस फॉर्मेट में आप इसको समझ सकते हैं कि फॉर एन एग्जाम्पल यदि किसी व्यक्ति की पंद्रह लाख रुपए की टोटल इनकम है तो अब तक यानी वित्त वर्ष दो हजार तेईस चौबीस तक न्यू स्लैब में, न्यू रिजीम में उनको जीरो से तीन लाख पे नील यानी जीरो, तीन से छह लाख पे पांच परसेंट पंद्रह हजार, तीस हजार, पैंतालीस हजार, साठ हजार, टोटल एक लाख पचास हजार रुपए का टैक्स देना होता था। अब जो प्रस्तावित कर दिया गया न्यू रिजीम के अंदर वित्त वर्ष दो हजार चौबीस पच्चीस यानी असेसमेंट ईयर पच्चीस छब्बीस ऑनवर्ड्स, जीरो से तीन लाख पे नील यानी जीरो, तीन से सात लाख पे पांच परसेंट, चार लाख पर पांच परसेंट बीस हजार, सात से दस के ऊपर दस परसेंट तीस हजार, दस से बारह के ऊपर पंद्रह परसेंट यानी तीस हजार और बारह से पंद्रह के ऊपर फर्दर बीस परसेंट साठ हजार रुपए का अमाउंट का टैक्स लगेगा, यानी टोटल टैक्स लायबिलिटी एक चालीस अप्लाई हो गई। तो एक पचास वर्सेस एक चालीस, दस हजार रुपए की छूट भारत सरकार ने यहाँ पर आपको फर्दर दे दी in form of relaxation in the new regime related slab rates. दोस्तों यह स्टैंडर्ड डिडक्शन में आया बदलाव एवं स्लैब रेट में आया बदलाव जो न्यू रिजीम में आया है, इन दोनों को एक साथ समझते हैं कि मान लीजिए किसी सैलरीड पेड पर्सन की टोटल इनकम वित्त वर्ष चौबीस पच्चीस की सोलह लाख रुपए है। As per existing new regime जो वित्त वर्ष तेईस चौबीस तक चल रही थी, जिसमें स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हजार मिल रहा था, इन करदाता को एक लाख पैंसठ हजार का टैक्स देना पड़ेगा। और अगर मैं नई रिजीम के अंदर आए इस चेंज से स्टैंडर्ड डिडक्शन जहाँ मैंने पिचहत्तर हजार कर दिया हो, तो वहाँ पर टैक्स लायबिलिटी एक लाख सैंतालीस हजार पाँच सौ आएगी। स्टैंडर्ड डिडक्शन बढ़ गया पचास हजार से पिचहत्तर हजार, और रिजीम में भी zero to three, three to seven, seven to ten, ten to twelve and twelve to fifteen ले लिया। तो फाइनली यू कैन सी कि इन दोनों फिगर्स में डिफरेंस आ गया साढ़े सत्रह हजार का। तो यही घोषणा वित्त मंत्री महोदया ने अपने भाषण में भी की कि मैंने साढ़े सत्रह हजार रुपए का टैक्स छोड़ दिया है करदाता के हाथ में। और अगर मैं इसे और आगे एक्सटेंड करूँ, अभी मैं सरचार्ज छोड़ रहा हूँ, केवल हेल्थ एंड एजुकेशन सेस को चार परसेंट और बढ़ा दूँ, तो आपको नेट नेट में अट्ठारह हजार दो सौ रुपए का टैक्स बेनिफिट इस बजट से एक सैलरी पेड पर्सन के रूप में यहाँ पर एक्स्ट्रा मिलने वाला है। एक और बेनिफिट दोस्तों जो increase in employer contribution to NPS limit के रूप में हुआ है, वो ये है कि under section 80 CCD subsection 2 of income tax act 1961 employer contribution जो पहले सैलरी में जुड़ता है वो नीचे 10% की लिमिट तक, सैलरी के 10% की लिमिट तक घटाने के लिए मिलता है। ओल्ड एवं न्यू रिजीम दोनों में ही मिलता है। वहाँ 14% की लिमिट है कंट्रीब्यूशन के एम्प्लॉयर की, जब कंट्रीब्यूटर गवर्नमेंट है, चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो। लेकिन अगर एम्प्लॉयर अदर देन गवर्नमेंट है तो 10% की कंट्रीब्यूशन की लिमिट है। उसको section 80 CCD subsection 2 limit जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन की लिमिट है उसे 10% से बढ़ा करके 14% कर रहे हैं। लेकिन ये एलिजिबिलिटी आपको तभी होगी जब आप न्यू रिजीम में जाएँगे, यानी ओल्ड रिजीम के अंदर आपको 10% से 14% का बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो ये एक डिस्क्रिप्शन के साथ में एक्सटेंशन दिया गया है। अब एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन रखता हूँ कि ओल्ड रिजीम वालों के हाथ में क्या लगा? कुछ नहीं लगा सर, सीधे सीधे स्पष्ट बोलूं तो ओल्ड रिजीम लगातार भेदभाव का शिकार हो रही है। ओल्ड रिजीम क्लेम करने से भारत सरकार ही एक तरीके से लगातार हतोत्साहित कर रही है। इसके विभिन्न कारण हो सकते हैं। ये एक तरीके का मेरे हिसाब से भारत के लोगों की बचत करने की प्रवृत्ति पर किया गया अटैक भी है जो लगातार बढ़ता जा रहा है। इसका एक रीजन ये भी मैं मान सकता हूँ कि पास्ट में बहुत सारे लोगों ने शायद गलत डिडक्शन क्लेम किए, फर्जी डिडक्शन क्लेम किए, भारत सरकार उन्हें वेरीफाई करने में सक्षम नहीं है, तो वो लगातार ओल्ड रिजीम को डिस्क्रिमिनेट करती जा रही है। लेकिन अभी भी ये नहीं कहूँगा कि ओल्ड रिजीम समाप्त हो गई, ओल्ड रिजीम अभी भी चालू है, वित्त वर्ष चौबीस पच्चीस हेतु चालू है। हाँ, कुछ साँसें गिन रही है कि देखिए कितने साल में आपको ओल्ड रिजीम खत्म होते दिखेगी, वो आने वाला वक्त बताएगा। क्या होम लोन की लिमिट्स में कोई बदलाव हुआ है? यदि आप मेरे से जानना चाहें तो मैं इस विषय में कहूँगा कि सर होम लोन की लिमिट्स में एज सच कोई बदलाव नहीं हुआ। हाँ, एक बात जरूर जोड़ूँगा कि यदि आप न्यू रिजीम में हैं तो आपको होम लोन संबंधी इंटरेस्ट का कोई डिडक्शन वहां पर एज सच नेगेटिव फॉर्मेट में नहीं मिलेगा। वो व्यवस्था पिछले साल ही आ गई थी, तो होम लोन्स के संदर्भ में चाहे न्यू रिजीम हो ओल्ड रिजीम हो, वहां पर कोई चेंज नहीं आया। दोस्तों, हो सकता है आप ये भी जानना चाहें कि अनूप जी आपकी क्या राय है कि ये जो चेंजेस आए हैं ये सिग्निफिकेंट हैं, मतलब पर्याप्त हैं या नहीं है। तो मैं अगर अपनी फ्रैंक राय दूं तो मेरे ओपिनियन में मुझे ऐसा उम्मीद थी कि भारत सरकार थोड़ा और रिलीफ देती, लेकिन हो सकता है मैं गलत था, या हो सकता है जनता गलत थी, या हो सकता है सरकार गलत है, और कोई भी यहाँ पर गलत सही का प्रश्न शायद उतना बड़ा नहीं है जितना ये महत्वपूर्ण है कि what is going to be your final tax liability for the financial year 24-25, which has already been declared by the government in form of this particular budget. The other change which I have discussed in a separate video regarding, regarding the capital gain related aspect, particularly long term की रेट में भी 10 से 12.5 और शॉर्ट टर्म की रेट में 15 से 20% के जो चेंजेस आए हैं, वो भी चाहे सैलरीड पेड पर्सन हो या बिजनेसमैन हो, उनकी जेब पर कहीं ना कहीं वहां पर भी कुछ इफेक्ट जरूर आने वाला है। तो आज के लिए अपनी बात को यहीं विराम देता हूं। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।